नमस्कार, Capital TV का खास शो महाराष्ट्र फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। केंद्र की सत्ता हासिल करने में महाराष्ट्र की भूमिका काफी अहम है और इसकी वजह यूपी के बाद यहां सबसे ज्यादा Lok Sabha सीटों का होना है। 2024 में Lok Sabha चुनाव होने हैं, जिसको लेकर तमाम तरह के सर्वे भी सामने आ रहे हैं। लेटेस्ट सर्वे की बात करें तो इस सर्वे के मुताबिक एक बार फिर से केंद्र में मोदी सरकार की वापसी हो रही है, पर इस सर्वे में महाराष्ट्र के आंकड़े काफी अहम सवाल खड़े कर रहे हैं। लेटेस्ट सर्वे के मुताबिक यूपीए को महाराष्ट्र में काफी ज्यादा फायदा होता नजर आ रहा है। सर्वे के मुताबिक महाराष्ट्र में यूपीए को 29 सीटों का फायदा हो रहा है। तो ये फायदा कैसे और क्यों हो रहा है? क्या वाकई ये सर्वे के दावे में दम है? आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर्वे में तो उद्धव ठाकरे काफी ज्यादा आगे नजर आ रहे हैं, सर्वे में दम है या नहीं?
देखिए, सर्वे में जिस तरीके से डरे हुए लोगों ने डरे हुए गठबंधन को इतना ज़्यादा तवज्जो दिए है, उस पर तो शक होता है, क्योंकि समीकरण जो बदले हैं महाराष्ट्र के, वो इशारा कर रहा है कि पिछली बार से ज़्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी और शिंदे गुट को आने वाला है।
जी।
ये गठबंधन नए तरीके का गठबंधन भी है और उसमें जो पुराने गठबंधन हैं कांग्रेस और एनसीपी, उसके साथ उद्धव ठाकरे ही जो जुड़े हैं। उद्धव ठाकरे खुद संघर्ष कर रहे हैं कि मुंबई से बाहर 2-4% भी वोट उनको मिल जाए, इस बात के लिए संघर्ष चल रहा है। जो पिछली बार चुनाव हुआ था उसमें स्ट्राइक रेट, सीट कितने मिले थे, इन सारे आंकड़ों पर नजर डालेंगे तो उसमें उद्धव ठाकरे और भारतीय जनता पार्टी, इन दोनों के बीच जो गठबंधन हुआ था, उस शिवसेना और भाजपा के गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी के कारण उद्धव ठाकरे की जीत हुई, भाजपा के कारण एनसीपी और कांग्रेस की हार हुई है। क्योंकि उस समय अगर 48 में से 41 सीटें भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना को मिलती है, 25 सीटों पर भाजपा चुनाव लड़ी थी, 23 सीटों पर जीत मिली, लगभग 89%, 88-89% का स्ट्राइक रेट रहा। और दूसरी तरफ शिवसेना 23 सीटों पर लड़ी, 18 सीटों पर जीत हुई, 80% के आसपास उसका भी रहा। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें तो कांग्रेस केवल एक सीटों पर जीत पाई थी। एक तो इंडिपेंडेंट भी जीत गई थी और एक तो ओवैसी की पार्टी की भी जीत हुई थी। तो ओवैसी और इंडिपेंडेंट की तरह कांग्रेस की औकात थी पिछले चुनाव में, जबकि एनसीपी के साथ गठबंधन, एनसीपी को 4 सीटें मिली थी। अब इस बार की रणनीति क्या है? इस बार जब पहले से ही sharad pawar डरे हुए हैं, sharad pawar बार बार चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि उनके घर में आकर भारतीय जनता पार्टी अब उन्हें हराने की कोशिश कर रही है।
जी, जी।
उन्हें यह भी भरोसा नहीं है कि सुप्रिया सुले चुनाव जीत जाएंगे, क्योंकि बारामती में ही भारतीय जनता पार्टी ने sharad pawar को घेर लिया है।
हम्म।
ये आपस में लड़ रहे हैं इस बात के लिए, तीनों पार्टियां, एक उपचुनाव की घोषणा होती है, तीनों पार्टी आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं कि कौन इस पे उम्मीदवार खड़ा करेगा। अभी तो यह भी तय नहीं है कि ये गठबंधन Lok Sabha के चुनाव तक रह पाएगा कि नहीं, क्योंकि अभी बीएमसी का चुनाव होना है।
बिल्कुल, हाँ। हम्म।
बीएमसी के चुनाव से पहले क्या हुआ, उद्धव ठाकरे ने वंचित बहुजन अघाड़ी के साथ गठबंधन किया, प्रकाश अंबेडकर की पार्टी है, प्रकाश अंबेडकर की पार्टी के साथ गठबंधन किया और उस बीच उद्धव ठाकरे के साथ मिलने के लिए अजीत पवार पहुंचे। मातोश्री में दोनों की बैठक हुई। sharad pawar ने अजीत पवार को भेजा था कि चिंचवाड़ जो सीट है, उपचुनाव जहां हो रहा है, कस्बा में जो उपचुनाव हो रहा है दो विधानसभा सीटों पर, उन जगहों के लिए उद्धव ठाकरे को मनाओ कि वहां पर एनसीपी का कैंडिडेट लड़े। उद्धव ठाकरे तैयार नहीं हैं और उस बीच प्रकाश अंबेडकर के साथ इन्होंने बीएमसी को लेकर चुनाव को लेकर गठबंधन कर लिया कि मुंबई में इनका गठबंधन होगा। उद्धव ठाकरे इधर परेशान और दूसरी तरफ sharad pawar ये कह रहे हैं कि प्रकाश अंबेडकर के साथ तो उनका गठबंधन हो ही नहीं सकता।
जी।
प्रकाश अंबेडकर जैसे ही गठबंधन उद्धव, उद्धव ठाकरे के साथ करते हैं, उसके बाद वो sharad pawar के ऊपर निशाना साधना शुरू कर देते हैं।
बीजेपी के लोग हैं sharad pawar.
बीजेपी के लोग हैं sharad pawar.
जी, जी।
उसके बाद उद्धव ठाकरे परेशान हो जाते हैं।
जी।
ये धीरे धीरे एक एक पार्टियां, छोटी छोटी पार्टियां जुड़ रही है। आखिरकार उद्धव ठाकरे को प्रकाश अंबेडकर के साथ लेने की जरूरत क्यों पड़ी?
बिल्कुल, हाँ।
क्योंकि उद्धव ठाकरे को लग रहा है कि sharad pawar या कांग्रेस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर बीएमसी में चुनाव लड़ना है तो हो सकता है कि कांग्रेस पहले से ही कह रही है कि हम अलग चुनाव लड़ेंगे और sharad pawar भी अंतिम समय में धोखा दे दें, क्योंकि धोखेबाजी के लिए तो फेमस रहे हैं।
जी, और क्या पता कब बीच में कोई बड़ा नेता जेल चला जाए।
तो बिल्कुल ऐसी स्थिति चल रही है एनसीपी कांग्रेस में। तो इसी बीच उद्धव ठाकरे और ये दोनों एक छोटे से चुनाव के लिए सहमति नहीं बन पा रही है, उपचुनाव के लिए सहमति नहीं बन पा रही है।
जी।
राज्यसभा का चुनाव हुआ, उसमें भी सहमति नहीं बन पाई, इनके विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की।
हम्म, हम्म।
एमएलसी का जो हुआ उसमें भी सहमति नहीं बन पाई। तो ऐसी स्थिति में कैसे सोच लें कि 48 सीटों पर Lok Sabha के चुनाव में इन लोगों के बीच सहमति बन जाएगी। अब इसके अलावा जबकि ये गठबंधन है ही नहीं, उस पर सर्वे करवा के ये लोग कह रहे हैं कि इन लोगों को 34 सीटें मिल जाएगी, 29 सीटों का फायदा हो जाएगा।
जी।
ये तो आश्चर्य की बात है कि महाराष्ट्र में इस बार sharad pawar को पहले 4 सीटें मिली थी, इस बार 2 सीटें भी मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि महाराष्ट्र का समीकरण पूरी तरह से बदल चुका है। वहां पर अब भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे का जो नया गठबंधन है वो पूरी तरीके से शिवसेना के उद्धव ठाकरे का जो संगठन था वो एकनाथ शिंदे के साथ चला गया है और बीएमसी के चुनाव से पहले एक और गठबंधन बनेगा।
जी।
उद्धव ठाकरे के तो पूरा परिवार ऐसे ही एकनाथ शिंदे के साथ खड़ा है।
जी।
राज ठाकरे के लिए भी एक बढ़िया मौका मिल रहा है, बड़ी अपॉर्चुनिटी है। 2014 से पहले राज ठाकरे ये कोशिश कर रहे थे लगातार कि कब भारतीय जनता पार्टी के सामने हमें मौका मिलता है साथ में काम करने का। इसीलिए जब प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया गया था नरेंद्र मोदी को, तो उस समय सबसे पहले नेताओं में से एक थे राज ठाकरे, जो उनका समर्थन करने के लिए खुलेआम मीडिया से बात किए थे कि इनको बनाया जाना चाहिए, क्योंकि बाला साहब ठाकरे भी इनको समर्थन करते थे।
जी।
तो उस समय से वो बाट जोह रहे थे, लेकिन उद्धव ठाकरे मौका नहीं मिलने दे रहे थे। और भारतीय जनता पार्टी की ये परंपरा रही है, अगर गठबंधन की बात देखें, एनडीए की बात देखें, तो इसकी परंपरा रही है कि भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी अपने गठबंधन के किसी सहयोगी को बाहर नहीं निकाला। पूर्ण बहुमत की सरकार होने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी के पास पूर्ण बहुमत है केंद्र में, लेकिन फिर भी छोटे-छोटे गठबंधन सहयोगियों को, रामदास अठलवे जैसे लोगों को भी, यहां पर जो रामविलास पासवान की पार्टी है लोजपा, उसकी लोक जनशक्ति पार्टी के एक सांसद को, जदयू को, ये सारी छोटी-छोटी पार्टियों को जिसके समर्थन की जरूरत केंद्र में नहीं है, मंत्रालय मिल रहा है।
जी।
क्यों मिल रहा है? अकाली दल को मंत्री मंत्रालय मिला था। तो ये लोगों को वो परंपरा नहीं है कि किसी को छोड़ दें, इसलिए राज ठाकरे थोड़ा दूर दूर रह रहे थे।
जी।
अब तो उनके साथ भी गठबंधन होगा और मुंबई के जितने भी Lok Sabha सीटें हैं उसमें तो राज ठाकरे का थोड़ा प्रभाव दिखता है, कुछ वोट ऐड कर सकते हैं।
जी।
ऐसा नहीं है कि विधानसभा या Lok Sabha के चुनाव में राज ठाकरे अकेले जीत सकते हैं, लेकिन वोट ऐड कर सकते हैं जिससे भाजपा को फायदा मिलने वाला है।
जी।
एमएनएस का जो संगठन है वो भी भाजपा के साथ होगा। तो इस चुनाव में तो ऐसा लग रहा है कि ये उल्टी गंगा बहा रहे हैं सर्वे वाले।
लेकिन ये सर्वे देख के उद्धव ठाकरे तो काफी खुश हुए होंगे, पर ऐसे सर्वे आएंगे तो सर्वे से तो भरोसा ही टूट जाएगा।
देखिए, उद्धव ठाकरे की खुशी तो खत्म हो चुकी है और लगता नहीं है कि उद्धव ठाकरे को भी ये विश्वास हो रहा होगा कि ऐसा हो सकता है।
जी। जी, जी।
उद्धव ठाकरे अगर वो लिस्ट देखेंगे कि इतनी सीटें मिल रही है तो उनको लगेगा कि हो सकता है कि कांग्रेस एनसीपी को मिलेगी, मुझे तो कुछ मिलने वाले नहीं है।
हम्म। जी।
या उसमें भी sharad pawar और कांग्रेस के नेता भी आश्चर्य में पड़ गए होंगे कि हमने इतनी इस बीच कुछ ऐसा किया ही नहीं जिससे इतनी सीटें मिल जाए।
जी, जी। जी।
नेता भी उनके पास नहीं है।
बिल्कुल।
नेता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तौर पर वहां जाएंगे तो वहां के चुनाव में मोदी को देखा जाता है। Lok Sabha और विधानसभा के चुनाव में भी अंतर है।
जी।
दिल्ली में Lok Sabha का चुनाव और विधानसभा के चुनाव में आसमान जमीन का अंतर हो जाता है।
काफी अंतर है, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
केजरीवाल विधानसभा में जीतता है तो दूसरी तरफ सात सात के सात सीटें भाजपा को चली जाती है मोदी के नाम पर।
मजे की बात तो यह है कि सर्वे में विपक्ष के बड़े नेता में राहुल गांधी को छोड़ के केजरीवाल को दिखाया जा रहा है।
बिल्कुल, और उसके बावजूद केजरीवाल Lok Sabha के चुनाव में दिल्ली में कुछ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनको सामना करना पड़ता है नरेंद्र मोदी से। तो ऐसे में कैसे इस सर्वे पर विश्वास किया जा सकता है कि अचानक से महाराष्ट्र में ऐसी क्रांति आई कि ये जो नए-नए गठबंधन बनाए गए हैं उसमें भी वैचारिक गठबंधन नहीं है, जो आपस में भिड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं और जिनके विचार ही एक दूसरे से के विरोधी हैं, वो गठबंधन में इतनी सीटें मिल जाएगी। किस आधार पर? अगर कांग्रेस के किसी रैली में उद्धव ठाकरे जाएंगे तो क्या वो हिंदुत्व की बात कर सकते हैं? या फिर उद्धव ठाकरे के किसी रैली में sharad pawar जाएंगे तो क्या वो मुसलमानों के खिलाफ एक शब्द बोल सकते हैं? उद्धव ठाकरे ने अंतिम समय में संभाजी नगर बना दिया औरंगाबाद को, क्या ऐसी स्थिति आएगी तो उद्धव ठाकरे का सपोर्ट करेंगे sharad pawar या कांग्रेस करेगी? क्यों कांग्रेस तो पूरी तरह से नहीं कर सकती, क्योंकि महाराष्ट्र से बाहर भी उसको वोट लेना है। तो ये स्थितियां साफ है कि वहां पर ये सर्वे जो किया गया है, हो सकता है कि सिर्फ पूना और बारामती के आसपास के क्षेत्रों के लोगों से बातचीत की गई होगी, जहां पर थोड़े पकड़ ज्यादा sharad pawar की है, और इसलिए ये सर्वे में अचानक से एक सीट का सर्वे ये 48 सीटों में बना दिया गया और 34 सीटें देने की बात कर दी गई।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो 2019 में बीजेपी शिवसेना ने महाराष्ट्र की 48 Lok Sabha सीटों में से 41 सीटों पर जीत हासिल की थी, जबकि कांग्रेस को एक और राकपा को 4 सीटों पर जीत मिली थी। पर अब की तस्वीर काफी ज्यादा अलग है। उद्धव ठाकरे की पार्टी टूट चुकी है, महाराष्ट्र में शिंदे बीजेपी की सरकार है। ऐसे में ये सर्वे कितना सही है कितना गलत है वो आप खुद समझ सकते हैं, क्योंकि महाराष्ट्र में एमवीए का वजूद खत्म हो गया है। वैसे सर्वे में कितना दम है ये तो आने वाले Lok Sabha चुनाव में ही साफ देखने को मिल जाएगा। लेटेस्ट सर्वे पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।